नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप देखेंगे Venn Diagrams यानी कि वेन आरेख वाला क्वेश्चन दोस्तों, जो आपका Railway में, पुलिस में, साथ ही साथ UPSI में दोस्तों सभी एग्जाम में आते हैं। दोस्तों Venn Diagrams के क्वेश्चन आप देखेंगे वेन आरेख के। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन आपके UPSI में प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। मैं आपको डेट भी बताऊंगा कि कब कब ये वेन आरेख वाले क्वेश्चन, Venn Diagrams वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं। Railway और पुलिस दोनों जो स्टूडेंट हैं उन सभी को यहाँ पर लाभ होगा। तो सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है 2011 UPSI 2011 में पूछा गया प्रश्न है। दोस्तों आपका प्रश्न क्या है, टेनिस प्रेमी, क्रिकेट खिलाड़ी और छात्रगण जो है इनके लिए क्या होगा दोस्तों, Venn Diagrams सही क्या होगा या वेन आरेख इनके लिए सही क्या होगा, वो आपको बताना है। तो जिन भी लोगों को समझ में आ रहा है कि इसका Venn Diagrams क्या होगा कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टेनिस के प्रेमी। मान लीजिए टेनिस के प्रेमी है दोस्तों, क्रिकेट के खिलाड़ी हैं, सामान्य जो आपकी जानकारी है उसके अनुसार आपको बताना होता है, ठीक है। और आपके छात्रगण है दोस्तों, तो इसमें क्या संबंध हो सकता है। देखिए दोस्तों अगर बात करें दोस्तों सभी का अगर संबंध यहाँ पर स्थापित करने का प्रयास करते हैं तो सभी टेनिस जो प्रेमी है वो क्रिकेट के खिलाड़ी होते हैं? नहीं, सभी जो है दोस्तों यहाँ पर नहीं हो सकता है। सभी का कभी भी रिलेशन क्या हो सकता है वो बात कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों आपके मान लीजिए यहाँ पर टेनिस खिलाड़ी हैं, तो कुछ टेनिस खिलाड़ी हो सकते हैं क्रिकेट के आ, मतलब टेनिस जो प्रेमी है दोस्तों वो क्रिकेट के खिलाड़ी हो सकते हैं, ठीक है। तो कुछ का रिलेशन यहाँ पर हो गया दोस्तों। अब दोस्तों छात्र के साथ कैसा रिलेशन हो सकता है, तो दोस्तों कुछ छात्र जो है वो टेनिस के खिलाड़ी भी हो सकते हैं, साथ ही साथ जो है आ, मतलब क्रिकेट के खिलाड़ी भी हो सकते हैं और टेनिस प्रेमी भी हो सकते हैं, और कुछ जो है कोई और भी खेलते होंगे। तो ऐसा कुछ रिलेशन आपका निकल के आएगा, ऐसा जो है दोस्तों Venn Diagrams निकल के आएगा। यानी Venn Diagrams यानी कि जो वेन आरेख दोस्तों होगा राइट, इसका हो जाएगा ए। यानी दोस्तों जो टेनिस के प्रेमी हैं वो क्रिकेट के खिलाड़ी कुछ हो सकते हैं, कुछ नहीं भी हो सकते हैं, ठीक है। छात्रगण जो है आपके क्रिकेट के खिलाड़ी भी हो सकते हैं, टेनिस के प्रेमी भी हो सकते हैं और कुछ दोनों भी हो सकते हैं। तो कुछ का रिलेशन आपका ऑप्शन नंबर ए इसका सही Venn Diagrams हो जाएगा। ये 2011 में पूछे गए पांच प्रश्न है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन वही 2011 में पूछा गया है। पूछा गया था दोस्तों कि कुष्ठ रोग, सॉरी कुष्ठ, फिर उसके बाद दिया था रोग और स्कर्वी, इसमें दोस्तों क्या संबंध है, इसका सही Venn Diagrams, सही वेन आरेख क्या होगा दोस्तों बताइए, जिन भी लोगों को समझ में आ रहा है। कुष्ठ है, फिर रोग है, स्कर्वी है दोस्तों, इसका सही Venn Diagrams क्या होगा, सही वेन आरेख क्या होगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं। कुष्ठ दोस्तों एक रोग है, स्कर्वी भी दोनों जो है एक एक रोग है दोस्तों, और रोग आपका यहाँ पर दिया है। यानी रोग जो दोस्तों जो है एक बड़ा सा गोला हो जाएगा जिसमें जो है और भी कई जो आपके रोग है उनको हम रख सकते हैं। तो कुष्ठ रोग और स्कर्वी रोग दोस्तों जो है यहाँ पर अलग अलग चीजें हो जाती हैं। ये बड़ा वाला गोला दोस्तों जो है रोग को दर्शाता है, साथ ही साथ एक छोटा जो स्कर्वी और एक छोटा दोस्तों कुष्ठ को दर्शाता है। यानी इसके अनुसार दोस्तों जो ऑप्शन आपका सही हो जाएगा वो हो जाएगा सी। बड़ा वाला गोला जो है वो रोग है, छोटा कोई कुष्ठ है, कोई जो है स्कर्वी है, ठीक है, समझ में आ चुका है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर प्रश्न 2011 UPSI में यह भी पूछा गया है।
बताइए दोस्तों, अभिनेता है, गायक है, लेखक है, इसका Venn Diagrams सही क्या होगा, इसका सही वेन आरेख क्या होगा दोस्तों? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बात आती है कि अभिनेता दोस्तों कोई हो सकता है अभिनेता वो गायक भी हो, गाना भी गाता हो, जैसे भोजपुरी के हो गए या हिंदी सिनेमा के भी हैं कई जो लिखते भी हैं, गाना भी गाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों क्या रिलेशन निकल के आता है, वो आपका डी रिलेशन निकल के आता है। मतलब इसका क्या होगा दोस्तों, कुछ अभिनेता हो सकते हैं कि वो गायक भी हैं, ठीक है, और कुछ दोस्तों गायक के साथ साथ लिखते भी होंगे, तो कुछ का रिलेशन यहाँ पर बन सकता है। तो जो आपका सामान्य जानकारी रहेगा उसके अनुसार आप Venn Diagrams को सॉल्व करेंगे, वेन आरेख को सॉल्व करेंगे। तो ये क्वेश्चन का आंसर भी डी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। UPSI 2011 में पूछे गए ये प्रश्न है, नीचे लिखा हुआ है दोस्तों कब ये पूछा गया है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो संगीतज्ञ आपका दिया है, वादक दिया है दोस्तों, वायलिन वादक दिया है। तो बताइए इसके लिए सही Venn Diagrams, सही वेन आरेख क्या होगा। देखिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे संगीतज्ञ की। तो संगीतज्ञ दोस्तों एक बड़ा सा क्राइटेरिया हो जाता है, संगीतज्ञ जो है ना एक बड़ा सा क्राइटेरिया हो जाता है। इसमें जो है दोस्तों वायलिन वादक भी आ सकता है, वादक भी आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक बड़ा सा क्राइटेरिया हो जाएगा दोस्तों क्या, संगीतज्ञ। अब दोस्तों एक बड़ा सा क्राइटेरिया इसमें हो जाएगा क्या, वादक। इसमें वायलिन वादक, सितार वादक, तो इसमें वायलिन वादक को रख लेंगे। यानी सभी जो है आपका वाद, वायलिन वादक जो है एक कोई वादक है, ठीक है, और सभी जो वादक है दोस्तों ये क्या है, संगीतज्ञ के अंदर आएंगे। यानी सबसे बड़ा वाला जो गोला हो जाएगा दोस्तों ये संगीतज्ञ का आ जाएगा, इसमें बहुत सारे लोग आ जाएंगे। वादक जो है दोस्तों ये वाला आपका छोटा गोला उससे छोटा, और सबसे छोटा गोला दोस्तों वायलिन वादक हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से इसको दर्शाएंगे, इसके अनुसार आपका ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा दोस्तों। ये भी 2011 में UPSI में पूछा गया है, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, फूल दिया है, कपड़े दिया है और सफेद दिया है, 2011 UPSI. बताइए इसके लिए सही Venn Diagrams क्या होगा, सही वेन आरेख इसके लिए क्या होगा दोस्तों। तो दोस्तों देखिए यहां पर दिया है फूल दिया है, कपड़े दिया है, सफेद दिया है दोस्तों। तो यहां पर जब बात करेंगे दोस्तों फूल और कपड़े में क्या संबंध हो सकता है, तो देखिए दोस्तों यहां पर क्या हम निकाल सकते हैं। देखिए यहां पर बात आती है दोस्तों कि सफेद कोई एक कलर हो जाएगा, ठीक है, तो इसको हम बीच में रख देंगे, सफेद को बीच में रख देंगे दोस्तों। अब कुछ जो है फूल क्या होते हैं, सफेद होते हैं, ठीक है। यहां पर दोस्तों कुछ कपड़े सफेद होते हैं, यानी कि बीच वाला आपका सफेद हो जाएगा, ये वाला फूल मान लीजिए या कपड़ा मान लीजिए, इसको भी फूल मान लीजिए या कपड़ा मान लीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार का जो रिलेशन निकल के आता है दोस्तों वो ऑप्शन नंबर सी में आता है। फिर से मैं इसको समझा दूं दोस्तों, यहाँ पर कोई भी कलर दे सकता है, रंग दे सकता है, लाल पीला हरा कुछ भी दे देगा दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों सफेद जो है एक जो है आपका हो गया, ठीक है। इसमें कुछ का रिलेशन यानी कुछ सफेद फूल आपके होते हैं या जो है कुछ फूल आपके सफेद होते हैं, कुछ कपड़े भी आपके दोस्तों सफेद होते हैं। तो कुछ कुछ का रिलेशन बीच वाला सफेद रहेगा, बस ये याद रखिएगा, कलर रहेगा बीच वाला और बाकी में जो फूल रखिए किधर भी किधर भी आप कपड़ा रखिए। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। 2011 UPSI का ही है। चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों 2017 में जो आपका एग्जाम हुआ था उसकी। तो 2017 में जो आपका एग्जाम हुआ था दोस्तों वहां पर जो है क्वेश्चन था त्वचा कोशिका मिलेनिन, ठीक है, त्वचा था, कोशिका था, मिलेनिन था दोस्तों। इसके अनुसार कौन सा इसका राइट आंसर होगा, सही वेन आरेख, सही वेन डायग्राम क्या होगा दोस्तों बताइए। त्वचा है, कोशिका है, मिलेनिन है। तो देखिए दोस्तों यहां पर बात करेंगे सबसे पहले त्वचा दोस्तों, और त्वचा के अंदर दोस्तों आपका कोशिका आता है, ठीक है, कोशिका के अंदर दोस्तों मिलेनिन होता है। मिलेनिन जो है दोस्तों के कारण हमारा कलर जो है, मतलब हमारा रंग जो है दोस्तों डिसाइड होता है, मतलब हम सांवले होंगे, काले होंगे या एकदम गोरे होंगे या थोड़े से गोरे होंगे, कैसे कलर के होंगे, ये मिलेनिन दोस्तों जो है ये डिसाइड करता है। ये कोशिका के अंदर होता है और कोशिका त्वचा के अंदर होता है, यानी इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा बड़ा वाला गोला हो जाएगा त्वचा, इसके अंदर हो जाएगा दोस्तों कोशिका, और कोशिका के अंदर आपका हो जाएगा मिलेनिन, ठीक है। मिलेनिन है ये है, ये वाला आपका जो कोशिका है और ये बड़ा वाला आपका त्वचा है, ठीक है। इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ए। ए जो है सही Venn Diagrams, सही वेन आरेख हो जाएगा। ये कब पूछा था? 12/12/2017 UPSI में पूछा गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन 12/12/2017 में ही पूछा गया प्रश्न है। देखिए दोस्तों 2 से 5 क्वेश्चन आने ही आने एग्जाम में, हर एक एग्जाम में पूछे जा रहे हैं ये। तो क्वेश्चन है दोस्तों ये, पोशाक, साड़ी और शर्ट, इसके लिए जो है कौन सा सही वेन आरेख, सही Venn Diagrams होगा बताइए। पोशाक, साड़ी और जो है शर्ट के लिए सही Venn Diagrams कौन सा होगा, सही वेन आरेख कौन सा होगा। तो देखिए यहां पर बात करते हैं दोस्तों पोशाक। पोशाक मतलब क्या होता है, कोई भी चीज पहनने वाला जो है वो पोशाक है, कोई भी कपड़ा हो गया जिसको हम पहनते हैं वो पोशाक है दोस्तों। तो पोशाक में दोस्तों साड़ी भी आएगा, शर्ट भी आएगा, जीन्स भी आएगा, सभी चीज आएंगे, पैंट आएगा, जो है आपका कुछ और टी शर्ट आ गया। तो दोस्तों पोशाक एक बड़ा सा गोला हो जाएगा जिसमें आपकी साड़ी आ गई, सूट भी आएगा, ठीक है, तो साड़ी आ गई और कहीं पे आपका शर्ट आ गया दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर यानी कि सही Venn Diagrams, सही वेन आरेख जो निकल के आता है दोस्तों वो ऑप्शन नंबर सी निकल के आता है। इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा सी, ठीक है। ये क्वेश्चन UPSI 12/12/2017 में पूछा गया है। पोशाक ये बड़ा वाला गोला है, छोटा वाला कहीं पे साड़ी है, कहीं पे आपका शर्ट है, जो कि पोशाक है, तो इसके अंदर आएंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं वही UPSI 2017 की। यहाँ पर जो है 13 तारीख को ये पूछा गया, वो 12 तारीख को पूछा गया था, यह 13 तारीख को पूछा गया था दोस्तों। यहाँ पर पूछा गया था कि प्रतियोगी परीक्षा आईबीपीएस और एसएससी, इनका जो है सही Venn Diagrams, सही वेन आरेख क्या होगा। तो देखिए दोस्तों इसको कैसे करेंगे। प्रतियोगी परीक्षा दोस्तों एक बड़ा सा जो है एक क्राइटेरिया होगा, इसमें जो है हर एक एग्जाम हो गया, यूपी ट्रिपल एस का एग्जाम हो गया, अलग अलग जो संस्था जो एग्जामें कराती हैं। तो दोस्तों प्रतियोगी परीक्षा आईबीपीएस का भी होता है और एसएससी का भी होता है, इन दोनों में कोई संबंध तो दिखाई दे नहीं रहा है, ठीक है, दोनों अलग अलग हैं। तो दोस्तों इसका भी जो है option number C right answer हो जाएगा। सही Venn Diagrams, सही वेन आरेख ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों। प्रतियोगी परीक्षा एक बड़ा सा क्राइटेरिया है जिसमें आईबीपीएस और एसएससी हैं।
ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। सही Venn diagram option number C हो जाएगा। UPSI 2017 13/12 को पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो 13/12/2017 को ही पूछा गया था। लास्ट क्वेश्चन है, पूछा गया था दोस्तों। यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में हो गए थे कि कैसा क्वेश्चन पूछ लिया है। पूछा गया था दोस्तों कि सिलचर दोस्तों जो है, सिलचर असम और भारत, इनके बीच में दोस्तों क्या संबंध है, मतलब इनका सही Venn Diagrams, सही वेन आरेख क्या होगा। सिलचर था, असम था और भारत था, इसमें बताना था। 13/12/2017 में ही पूछा गया ये भी। तो दोस्तों देखिए इसका सही Venn Diagrams, सही वेन आरेख कैसे निकालेंगे दोस्तों। इसमें आपको एक चीज यहाँ पर बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आएगा, सिलचर है क्या। सिलचर दोस्तों असम का एक जिला है दोस्तों, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ चुका है दोस्तों, भारत एक बड़ा सा क्राइटेरिया है जिसके अंदर असम एक बड़ा सा राज्य है, ठीक है, उसके अंदर एक छोटा सा जिला दोस्तों सिलचर। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का आपका Venn Diagrams होगा जो कि ऑप्शन नंबर बी में है दोस्तों, ठीक है। ये बड़ा वाला जो है आपका भारत हो जाएगा, इसके अंदर वाला आपका असम हो जाएगा दोस्तों, और एकदम छोटा वाला सिलचर जिला हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ऐसे भी आपके प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। ऐसे और भी हम जो दोस्तों इसके लिए लेके आएंगे वेन आरेख के लिए, जो भी आपके और भी एग्जाम में पूछे गए हैं दोस्तों। आशा करते हैं दोस्तों कि आपको ये सभी चीजें समझ में आ चुकी हैं दोस्तों। तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपने Dekho Sikho Study को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। देखते रहिए Dekho Sikho Study. हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।